जय श्री राधे, जय श्री krishna. <laughs> आते जा गए। जय श्री राधे, जय श्री krishna. कैसे हैं मेरे प्यारे मित्रों? ठाकुर जी कृपा से आप सभी स्वस्थ होंगे, सभी स्वस्थ रहें, आनंद में रहें, प्रफुल्लित रहें और आप सभी का वंश जो है निरंतर बढ़ता रहे। एक ब्राह्मण होने के नाते आप सब के लिए शुभकामनाएं, शुभ आशीष, शुभ शुभ आशीर्वाद। प्यारे मित्रों, आप मेरी सभी वीडियो बहुत पसंद करते हो, मुझको बड़ा अच्छा लगता है। मैं भी आपके जैसे मेरे पास कमेंट्स आते हैं, जिस विषय में आप मुझसे पूछना चाहते हैं, मैं भी आपके अनुसार वैसी वैसी वीडियो बना करके आपको दिखाता हूँ, देता हूँ। आज का उपाय बड़ा अच्छा उपाय है कि कई माताओं बहनों को गर्भ तो धारण हो जाता है, लेकिन गर्भस्राव हो जाता है, गर्भपात हो जाता है उनका, दूसरे महीने हो जाए, तीसरे महीने हो जाए, ढाई महीने में हो जाए। प्यारे भाई, ये स्थिति बड़ी दुखदायी स्थिति है। भगवान ने संतान दी, लेकिन वो संतान जो है गर्भ में टिक नहीं पाती, और जब वो टिक नहीं पाती तो दो महीने में, ढाई महीने में, तीन महीने में गर्भस्राव होता है, गर्भपात हो जाता है, गर्भ की हानि हो जाती है। तो इसके लिए मैं आज एक बड़ा अच्छा उपाय लेकर के आया हूँ। जिन माताओं बहनों को ये डर रहता हो या जिनके पहले गर्भस्राव हो चुके हों, गर्भहानि हो चुकी हो, और अगर वो गर्भवती हों या आने वाले समय में ऐसा विचार बनाएं संतान प्राप्ति के लिए, तो वो आप मेरा उपाय जो है अवश्य करें। ये उपाय बड़ा सरल है, आप कर सकते हैं और इसको करने में कोई हानि नहीं है, बल्कि ये उपाय जो है आपके गर्भ को धारण करके रखेगा, अर्थात गर्भ की हानि बिल्कुल नहीं होगी। बड़ा सुंदर एक टोटका है। देखिए, कुम्हार के घर जा कर के, जो मिट्टी के बर्तन बनाता है कुम्हार, कुम्हार के घर जा कर के कुम्हार जो बर्तन बनाता है तो उसके हाथ में मिट्टी लगी होती है, दोनों हाथों में कुम्हार के मिट्टी लगी होती है। तो आप वो मिट्टी ला करके, लेकिन प्रयास ये करें कि वो मिट्टी जो है चाक के ऊपर के हिस्से की हो, यानी कि चाक के ऊपर के हिस्से में उसने कुम्हार ने हाथ लगाया हो, काम कर रहा हो, तो वो मिट्टी उसके हाथ में लग जाए, तो आप वो मिट्टी उसके हाथ से उतरवा करके थोड़ी सी मिट्टी ले आएँ, मात्र इतनी सी मिट्टी।
और यदि आप थोड़ी सी मिट्टी लेकर के आएँ और उस मिट्टी को बकरी के दूध के साथ, ध्यान देना, उस मिट्टी को बकरी के दूध में मिला करके यदि आप पीते हैं तो आपको गर्भहानि नहीं हो सकती। ये अनुभूत है, ये निश्चित है कि जिन बहनों का गर्भ गिर जाता हो, जिन बहनों को गर्भ की हानि होती हो, यदि वो मेरे बताए इस एक ही उपाय को करेंगी तो उनको गर्भ की हानि किसी कीमत पर नहीं हो सकती। ये टोटका बड़ा विशाल टोटका है और आजमाया हुआ है, मैंने करवाया है कईयों से, कई परिवारों में। आप समझ गए होंगे, ना समझ में आए तो नीचे मेरा व्हाट्सएप नंबर आ रहा है, आप मुझसे बेधड़क पूछ सकते हैं, मैं आपको अवश्य उसका जवाब दूंगा। आप अवश्य इसको करें। जिनका गर्भ तो धारण हो जाता है लेकिन गर्भ टिक नहीं पाता, गर्भ की हानि हो जाती है दूसरे तीसरे महीने में, वो मेरे इस उपाय को अवश्य करें। कुम्हार के घर जा कर के मिट्टी ला करके बकरी के दूध के साथ छोटी सी गोली बना करके उसको सेवन कर लें। जय श्री राधे, जय श्री krishna. प्यारे मित्रों, आपको मेरा वीडियो कैसा लगा? यदि आपको मेरा वीडियो थोड़ा सा भी अच्छा लगता है तो आप इसको सब्सक्राइब करें, मेरे चैनल को लाइक करें, अपने मित्रों को शेयर करें। आपके द्वारा किया गया एक शेयर जो है ना जाने कितनों की समस्याओं का हल भी निकाल सकता है। इसलिए आप सभी अपने मित्रों को भी शेयर करें, संबंधियों को शेयर करें। और यदि जन्मपत्री का विश्लेषण करवाना चाहते हैं, जन्मपत्री दिखाना चाहते हैं, तो मुझे आप व्हाट्सएप पर मेरे को मैसेज करें। मैं आपकी जन्मपत्री का पूर्ण रूप से विश्लेषण करके आपको व्हाट्सएप के ज़रिए ही उसका जवाब दूंगा। मैं पंडित anil kodand, सहारनपुर से। जय श्री राधे।